हेलो फ्रेंड्स मेरीटा के क्रियेशन्स पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए ये खुबसूरत से बेबी बूटीज लेकर आई हूँ ये बूटीज छे महीने से लेके एक साल के बच्चे को इजिली आ जाएंगे और ये बनाने बहुत ही आसान है और बनकर बहुत ही खुबसूरत लगते है इन शूज के लिए ये मैंने 55 फंदे लिए और फंदे डालके हमने ये सारी सलाया उल्टी उल्टी बुनाई करनी है हमने राइट साइट से भी पर्ल वाइज बुनाई करना है और रॉंग साइट से उल्टी साइट से भी पर्ल वाइज ही बुनाई करना है हम यह सीधी साइड आगे यह सलाई भी हमने उल्टी बुनाई करनी है पहला फंद हम उतार लेंगे हमने ऐसे करके यह 19 सलाई बनानी है और यह सारी सलाई हमने उल्टी उल्टी बुनाई करनी है यह हमने 19 अलाईयां कम्प्लीट कर लिया और ऐसे करके हमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ऐसे करके हमें यह 9 लाइने दिखाई दे रहे हैं अब हम शू का मिडल पार्ट बनाएंगे तो वो कैसे बनाना वो आपको मैं बताती हूँ हमारी यह टोटल 55 फंदे हैं 55 फंदे हैं इसको हमने 3 हिस्सों में डिवाइड करना है 22, 22 फंदे दोनों साइड और भीच में हमारे 11 फंदे रहेंगे तो हमने क्या करना है पहले हमने यह 32 फंदे यहां तक उल्टे बुनाई करने और एक फंदा जो 33 फंदा वो हमने छोड़ देना है और यहां पर हमारे 22 फंदे रह जाएंगे मैं आपको यह बना कर दिखाती हूँ हमने यह पहला फंदा बिना बुने उतार लेना है यह हमारा एक हो गया दो तीन चार पांच छे शाथ आठ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, और 22, यह 32 फंदे हो गए, यह हमारा 33 फंदा है और यहां से ही लेकि यहां तक यह हमारे 22 फंदे हैं, तो हमने जो 33 फंदा और यहां से हमने एक फंदा लेकर यह दो फंदों का हमने एक फंदा बनाना और यह हमने ऐसे उल्टा, यह दो फंदों का हमने एक फंदा बना लिया, यहीं से हमने इसको टर्न कर लेना है, यह धागे को आगे की तरफ करेंगे, अब हम यह दस फंदे बुनाई करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और दस, यह हमारा ग्यारवा फंदा है, यह फंदा और एक यह फंदा लेके हमने दो फंदों का एक फंदा बनाना, ऐसे, फिर हम यहीं से इसको टर्न कर लेंगे, यह दिखिए, बीच में हमारी यह ग्यारा फंदे ही रहेंगे, यहां से एक, एक फंदा हमारा दोनों साइट से घटता जाएगा, फिर धागा हम अपनी तरफ करेंगे, फिर हम दस फंदे बुनाई करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छेट, साथ, आठ, नो, और दस, यह हमारा ग्यारवा फंदा, यहां से हमने एक फंदा लेना, इन दो फंदों का हमने ऐसे, एक फंदा बना देना, फिर हमने धागा पिछे करना, यहीं से हमने इसको टर्न कर लेना है, फिर हम दस फंदे बुनाई करेंगे, यह हमारा ग्यारवा फंदा है, यहां से एक फंदा लिया, यह दो फंदों का हमने एक फंदा बना लिया, फिर हमने यहीं से इसको टर्न कर लेना, धागा आगे की तरफ करेंगे, दोनों साइड से एक एक फंदा घटाते जाना, हमने जब तक हमारे इस साइड भी 13 फंदे रहेंगे और इस साइड भी हमारे 13 फंदे रहेंगे हमारे इस साइड भी 13 फंदे रहेंगे और इस साइड भी 13 फंदे रहेंगे बीच में हमारे 11 फंदे रहें अब हम यह सारी सलाई यहां तक उल्टी भुनाई कर देंगे अब हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे यह हमारा शूप का मिडल पार्ट कंप्लीट हो गया अब हम यह उल्टी साइड आगे यह सलाई उल्टी भुनाई करेंगे अब हम यह सीधी साइड आगे अब हम जाली बनाएंगे डोरी डालने के लिए तो पहला फंदा हमने उतार लिया अब हमने धागे को सलाई पे ऐसे घुमा लेना है फिर दो फंदों का हमने एक पंदा बनाना और यह उल्टा ही बुनाई करना है फिर से धागे को सलाई पे ऐसे घुमाना है ये दो फंदों का हमने एक फंदा बनाना है धागे को सलाई पे ऐसे घुमाएंगे दो फंदों का एक बनाएंगे ऐसे हमने ये सारी सलाई कम्प्रीट करनी है अबेंगें लास्ट का एक तंदा हम उल्टा बुनाई करतेंगे, अब हम ये उल्टी साइड आगे, रॉंग साइड ये सारी सलाई हम उल्टी बुनाई करतेंगे, ये देखिए, ये हमारे सारी जाली बन गए डोरी डालने के लिए, अब हम ये शूर का अपर पाट बनाएंगे, ये डिजाइन वाला, अब हम ये दूसरे रंग का वूल अटैच करेंगे, हम दो फंदे, दूसरे रंग से सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे तीन फंदे सीधे ऐसे हमने ये सारी रो कम्प्लीच करनी है आखिर के दो फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे अब हम ये रोंग साइड आगे जो फंदे हमने बिना बुने उतारे थे वो फंदे उतार लेंगे बाकी फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे ये वाला फंदा हमने बिना बुने उतार थे ये फंदा हम उतार लेंगे फिर तीन फंदे उल्टे फिर एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे तीन फंदे उल्टे ऐसे हमने ये सारी रो कम्प्लीट करनी है अब हम ये सीधी साइड आगे ये हमारे डिजाइन की तीसरी सलाई है ये हमने जैसे हमने डिजाइन की पहली सलाई बनाई थी वैसे ही बनानी है हमने दो फंदे सीधे एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे फिर तीन फंदे सीधे फिर एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे तीन फंदे सीधे एक खंदा बिना गुने उतार लेंगे ऐसे हमने ये सारी रो कम्प्लीट करनी है अब ये हमारे डिजाइन की चौथी सलाई है उल्टी साइड ये हमने सारी उल्टी भुनाई कर देनी अब हमने ये सारे फंदे भुनाई कर देने अब हमने इसी डिजाइन को ये पहले वाले रंग से यही चार सलाईया सेम ऐसे ही बनानी है अब हम पहले वाले कलर से दो फंदे सीधे एक फंदा बिना बुने उतारेंगे अब तीन फंदे सीधे एक फंदा बिना बुने उतारेंगे तीन फंदे सीधे एक फंदा बिना बुने उतारेंगे ऐसे हमने ये सारी रो कम्प्लीट करनी है अब हम ये उल्टी साइड आगे जो फंदे हमने बिना बुने उतारे थे वो उतार लेंगे बाकी फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे ये फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे ये हमने बिना बुने उतारा था फिर तीन फंदे उल्टे फिर एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे फिर तीन फंदे उल्टे ऐसे हमने ये सारी रो कम्प्लीट करनी है अब हम ये सीधी साइड आ गए एक फंदा सीधा एक फंदा बिना बुने उटारेंगे तीन फंदे सीधे एक फंदा बिना बुने उटारेंगे तीन फंदे सीधे फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे तीन फंदे सीधे ऐसे हमने यह सारी रोग कम्प्लीट करनी है अब हम यह उल्टी साइड आगे यह सारी सलाई उल्टी बुनाई कर देंगे ऐसे करके हमने यह चार-चार सलाईयों का डिजाइन है अब हमने यह डिजाइन के आठ सलाईयां और बनानी है अब फिर हमने वाइट कलर से बुनाई करेंगे चार सलाईयां और चार सलाईयां हम यह ब्ल्यू कलर से बुनाई करके मैं इतना आपको यह कम्प्लीट करके बताती हूँ अब यह हमारे चार डिजाइन कम्प्लीट होगे एक, दो, तीन, चार अब हम चार सलाईयां उल्टी-उल्टी बुनाई करेंगे यह हमने फिर्स्ट कलर से ही बुनाई करनी है हमने सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करना है और उल्टे साइड से भी हमने उल्टा ही बुनाई करना है और यह हमारी पहली सलाईया अब हम यह उल्टी साइड आगे यह सलाई भी हमने उल्टी बुनाई करनी है अब हमारी 4 सलाईयां complete हो गई है ऐसे हम इने दो लाइन्स बना लिए अब हम शू को बन करेंगे तो हमने दोगों का ऐसे दिखी ये दो फंदे लिए उसका एक बनाया इसी फंदे को फिर हमने सलाई पे रही पर है ऐसे हमने यह सारे फंदे बंद कर देने हैं अब हम यहां से यह त्रेड को काट देंगे और इसको हम बंद कर देंगे यह हमारा शू बनके तैयार हो गया अब हम इसको ऐसे उल्टा करके हमने यहां से लेके यहां तक सारा सिलाई करेंगे अब हम यहां से इसको सिलना स्टार्ट करेंगे कर देंगे अबड़ प्रेंगे बंद कर देंगे झाल आ झाल अब हम ये सारा कॉर्शन से लाई करेंगे और ये एक्स्ट्रा धागा हम सारा अंदर की तरफ कर देंगे अब मैं ये शू को सीधा करके आपको दिखाती हूँ ये देखिए अब मैं आपको डोरी डाल कर बता रही हूँ अब मैं ये मैं अब मैं ये दोद़ाना ये अपको दोड़ करेंगे ये वादू प्रवशन डचिसों आपको नचार से ले ले गज़ पाद ड़ीप आपको दोड़ियो करेंगे झाल झाल आप अपने बेबी के लिए बनाएं प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवार